साथियों, Vastu दोष कोई छोटे होते हैं, कोई बड़े होते हैं। अगर आप नया मकान बना रहे हैं, नए हाउस में, कोई ऐसी गलती मत करना जो कि आगे चलकर आपको पता चले कि ये Vastu के हिसाब से बहुत बड़ा Vastu दोष बन गया है। कुछ ऐसे Vastu दोष होते हैं जो देखने में हमें बहुत बड़े Vastu दोष लगते हैं, लेकिन होते कुछ भी नहीं। और कुछ ऐसे Vastu दोष होते हैं जिसको हम नज़रअंदाज करते रहते हैं, पता नहीं चलता, लेकिन होते हैं बहुत बड़े Vastu दोष। आज चर्चा करेंगे कि अगर हमारे बेडरूम के साथ Toilet हो तब क्या Vastu दोष, अगर किचन के साथ हो तब क्या है, पूजा स्थान के साथ होने पर क्या होता है, स्टडी के साथ क्या होता है, और साथ साथ जो है अगर आपका Toilet कहीं ऐसी जगह पर हो जहाँ पर कि आप आमतौर पर बैठकर कुछ ऐसी क्रियाएं करते हैं जैसे आप योगा करते हैं, अध्ययन करते हैं, कभी-कभी वहाँ पर हम करते हैं अपना हवन भी करते हैं, अगर वहाँ पे होता है Toilet तब क्या प्रभाव पड़ता है, आइए इस पर चर्चा करते हैं। इस छोटे से वीडियो में बहुत सारी बातें कवर करूंगा, इसलिए इसमें हर मिनट आपके लिए बहुत कीमती होने वाला है। चलिए आखिर तक Dr Anand Bhardwaj जी के साथ। नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj और मैंने आपसे पहले भी कहा था कि आप जब मेरे वीडियो पर पहुंचे हैं तो ये ऐसे नहीं पहुंच गए भटक के कहीं, लेकिन आप जो स्क्रॉल कर रहे थे बहुत देर से, इंटरनेट पे ढूंढ रहे थे Toilet के बारे में, पूजा के बारे में, और आपके सामने मेरी जो वीडियो खुली है इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण है, बिना कारण के नहीं खुली। आपका समय बदलने वाला है और आपके अज्ञान से पर्दा उठने वाला है। आपको पता चलेगा Vastu का वो फंडा जिसको जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ आप मेरे इस चैनल को आज और अभी कर लेना सब्सक्राइब, लेट मत करना, देर मत करना। अगर भूल गए तो हो सकता है अगला वीडियो आपके हाथ से निकल जाए। बड़े काम के बड़े कीमती होते हैं मेरे एक एक वीडियो। आइए चलता हूँ मैं आपको लेकर Toilet के साथ साथ क्या ठीक क्या गलत। सबसे पहले तो आप देखेंगे कि कोई भी वॉशरूम, कोई भी Toilet होता है, उस Toilet के साथ में अगर आपने कोई स्टोरेज बना रखा है तो Vastu के हिसाब से उसमें कोई भी अड़चन, कोई भी दिक्कत नहीं है। और हाँ, अगर आपने उस स्टोरेज में कोई आपने कैश रखा हुआ, मनी रखा है, गोल्ड रखा है, प्रॉपर्टी के पेपर रखे हुए हैं, तो उसको तुरंत हटा देना, क्योंकि वॉशरूम को आप कितना ही साफ रखें, आखिर है तो नेगेटिव है ना, ये तो आपका दिल भी कहता होगा। तो स्टोरेज में ऐसा कोई सामान ना रखें कभी भी। इसके बाद आते हैं Toilet के साथ में हमारा है बेडरूम। और बहुत बार ये हमसे लोग कहते हैं सर जहाँ मेरा सरहाना है, सरहाने के पीछे बना हुआ है Toilet, वॉशरूम बना हुआ है, क्या ये Vastu दोष है? बिल्कुल भी नहीं है। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, बिल्कुल भी Vastu दोष नहीं है। जहाँ पर आप सोते हैं, अगर आपका सरहाना वहाँ पर आ रहा है और सरहाने के पीछे की दीवार अगर वॉशरूम की है, Toilet की है, तो कोई भी वॉशरूम से नेगेटिविटी जनरेट नहीं होगी जो कि आपके सिर तक पहुँच जाएगी। कारण यह है कि उस दीवार के और आपके सिर के बीच में कुछ मिलीमीटर का, कुछ सेंटीमीटर, इंच का डिफरेंस है और साथ में बहुत बार सरहाना भी होता है। अगर सरहाना नहीं है, सीधा अपने दीवार से सिर लगा के रखते हैं और सिर वहाँ टकराता है तो Vastu दोष होने की संभावना हो जाती है। तरीका समझो, मर्म समझो, कारण समझो और गहराई समझो। मैं आप सबको Vastu कंसल्टेंट बना के रहूँगा। अब देखिए, इसके बाद आगे चलते हैं। ये देखिए वॉशरूम है, वॉशरूम के साथ में एक है बेडरूम। कई बार कहते हैं सर हमें नींद नहीं आती, रात में बुरे सपने आते हैं, हमारे हस्बैंड वाइफ के बीच में झगड़े होते हैं, टेंशन होती है, अब बहुत बार हमें डिप्रेशन होना शुरू होता है। यदि ऐसा ही आपके साथ भी होना शुरू हो गया है, हस्बैंड वाइफ का रात में महाभारत शुरू हो जाती है, रात को बारह बजे बात करना पसंद नहीं करते, एक ने उधर करवट ली, एक ने उधर करवट ली और उसके बाद में मन मुटाव हो गया और साथ में आपस में बोलचाल में भी समस्या आ गई है साथियों। तो एक कारण ये भी हो सकता है जो आपके सामने दिखाई पड़ रहा है। अगर आप रात को सोने से पहले बेडरूम का दरवाज़ा या टॉयलेट का दरवाज़ा मान लेते हैं, उसको अगर आप बंद करना भूल जा, जाते हैं वहाँ पर, तो फिर आपके साथ में ये समस्या हो सकती है। इसके अलावा जो इसके ऊपर जो एक लिड होता है, एक ढक्कन होता है, जो कि हर कंपनी हमेशा देती है आपको वॉशरूम के ऊपर अपने Toilet के सीट के ऊपर लगाने के लिए जो देती है, देख रहे हैं आप यहाँ पर जो है कवर है, इस कवर को हमेशा आपने ढक के रखना है। ये कवर जो है कभी भी आपका खुला नहीं रहना चाहिए, इसको ढकना ज़रूरी है। ये जो दरवाज़ा आप देख रहे हैं, इस दरवाजे को बंद रखना ज़रूरी है। अगर ये बंद नहीं रहेगा, ये खुला रहेगा अगर, तो फिर नेगेटिविटी भरपूर आएगी कमरे के अंदर, खूब आएगी अच्छी तरह से और डिस्टर्ब कर देगी आपकी फैमिली लाइफ को। बहुत बार झगड़े होते हैं, बहुत बार टेंशन बहुत सी होती हैं और मैंने अक्सर ऐसा देखा है, मेरे साथ भी ऐसा होता है। मैं होटल में ठहरता हूँ या कहीं पर जाते हैं हम, अगर बाई चांस मुझे नींद की प्रॉब्लम नहीं आ रही हो रही है, मुझे सही नींद नहीं आ रही, तो मैं इधर उठ के एक बार अपने रूम में चक्कर लगाता हूँ, मुझे वहाँ कुछ ना कुछ नेगेटिविटी एक मिनट में मिल जाती है। मैं तो खैर चलो कंसल्टेंट हूँ, Vastu कंसल्टेंट हूँ, मैं तो ढूंढ लेता हूँ। उसमें से बहुत बार एक नेगेटिविटी होती है कि जो दरवाज़ा ऑटोमेटिकली बंद होता है टॉयलेट का, वो कभी बाई चांस खुल जाता है किसी भी कारण से, तब भी नेगेटिविटी जनरेट होती है। इसके साथ कुछ बातें और ध्यान रखना, जहां पर आप योगा करते हैं, अगर वहां पे टॉयलेट कोई बना हुआ है, उसके साथ में टॉयलेट का दरवाज़ा बंद रखा हुआ है, तो योगा के स्थान के ऊपर अगर आप टॉयलेट बनाते हैं तो कोई समस्या नहीं है। जिम बनाते हैं, एक्सरसाइज रूम बनाते हैं या कोई और ऐसा ऐसी क्रिया करते हैं जो कि आपकी हेल्थ को बचाने के लिए, वहाँ पे अगर आपका यूरिन, अगर वहाँ पे आपका यूरिन लगा हुआ है, टॉयलेट लगा हुआ वहाँ पर अगर उसके साथ में, तो कोई समस्या नहीं, दरवाज़ा उसका भी बंद होना चाहिए। इसके अलावा जहाँ पर बैठ के आप हवन करते हैं उससे कम से कम 25 से 30 फीट के बीच में कोई भी वॉशरूम, कोई भी टॉयलेट नहीं होना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर जो जनरेट एनर्जी जनरेट होती है, ऐसा माना जाता है कि लगभग ढाई लाख बोविस एनर्जी जनरेट होती है जहाँ पर कि हवन किया जाता है। इससे बड़ा एनर्जी का कोई स्रोत ही नहीं है। और लोग बहुत बार कहते हैं कि सर ये जो सनातन धर्म होता है, सनातन धर्म में हर चीज़ की बहुत बड़ी वैल्यू होती है। इसके अलावा बहुत बार आर्य समाजी लोग होते हैं जो कि हवन बहुत ज़्यादा करते हैं और हवन पर विश्वास करते हैं और बहुत ज़्यादा पूजा पाठ ये वो उसके चक्कर में नहीं पड़ते आडंबर के, और लोग कहते हैं सर उनको तो बड़ा सुख मिलता है। साथियों क्यों? क्योंकि वो जब पूजा करते हैं, जब वो अपना हवन करते हैं, हवन और यज्ञ करने से जो समिधा डाली जाती है, जो वहाँ पर एनर्जी पैदा होती है, दो लाख पचास हज़ार वो भी इसके आसपास एनर्जी पैदा होती है, बहुत बड़ा स्रोत होता है। अकेला हवन ही बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल होता है। अब हवन कहाँ करेंगे? बिल्कुल पूरब दिशा के मध्य में करेंगे। पूरब से उत्तर में लेके जाएंगे तो वहाँ अग्नि नहीं होनी चाहिए। पूरब से दक्षिण की तरफ अगर दक्षिण पूरब में लेके जाएंगे तो वो पूजा के लिए, धर्म कर्म के लिए स्थान अच्छा नहीं होता। छोटे से वीडियो में भरपूर ज्ञान मैंने आपको दे दिया। आपके दिल की बहुत सारी बातें मैंने आज आपसे शेयर कर दी हैं कारण के साथ। इसी तरह से होते हैं मेरे सभी वीडियो। अगर पहली बार आप मेरे चैनल पर आए थे, चाहे जानबूझकर आए या कहीं से इधर उधर से घूमते घामते यहाँ पहुँच गए, तो ये दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा किस्मत वाला है, बहुत लकी डे है आपके लिए। अभी कर लेना इसको सब्सक्राइब और हाँ, बेल बटन दबाना मत भूलना, ताकि अगला ऐसा ही अगर बेशकीमती मेरा वीडियो आता है तो आपसे स्लिप ना हो जाए। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात करते हैं, इसी तरह से एक टॉपिक लेकर आऊँगा बहुत अच्छा आपके काम का। तब तक के लिए दिया मुझे इजाज़त, नमस्कार।